नमस्कार, हिमाचल प्रदेश अभी की बड़ी खबर आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। हिमाचल प्रदेश में बीस हजार भर्तियों पर ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी रहने वाली है, सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। जैसा कि आप जानते हैं, हिमाचल प्रदेश में ग्रुप सी यानी क्लास थ्री की भर्तियों के लिए जो नई भर्ती एजेंसी होगी उसका प्रारूप तय करने के लिए कमेटी का गठन किया गया था। ये कमेटी का गठन जो है वो दीपक सानन की अध्यक्षता में किया गया था। अब इस कमेटी की जो पहली प्रारंभिक रिपोर्ट है वो पंद्रह जुलाई के आसपास आ सकती है। ऐसे में कुछ सिफारिशें जो है इस कमेटी द्वारा रखी गई है और खुद जो है वो दीपक सानन ने इसकी जानकारी दी है। इस जो रिपोर्ट में क्या कुछ सिफारिशें हैं वो आपके साथ हम साझा करेंगे। बताते चले कि पहली सिफारिश ये रखी गई है कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है वो हिमाचल प्रदेश में क्लास थ्री की भर्तियों के लिए करवाया जाए, यानी सीबीटी आधार पर जो है वो जितनी भी भर्तियां हैं वो करवाई जाए और ओएमआर सिस्टम को ख़त्म किया जाए। अब इससे नुकसान ये होगा कि जो भी सालों से वर्षों से जो है वो अभ्यर्थी तैयारी कर रहे हैं तो उनकी उनको जो है अपनी तैयारी में थोड़ा बदलाव करना पड़ेगा, क्योंकि सीबीटी जो भी आधार पर टेस्ट रहते हैं आप जानते हैं उसमें स्पीड काफ़ी ज़्यादा मायने रखती है। तो ऐसे में जो है वो एक फैक्टर ये रहेगा कि आपको अपनी स्पीड पे जो है वो इम्प्रूवमेंट लानी पड़ेगी। दूसरा यहाँ पे नुकसान ये रहने वाला है कि जहाँ पहले आप अपने जिला क्षेत्र में जो है वो भर्तियों संबंधित जो ये परीक्षाएं होती थी वो आप दे सकते थे, अब आपको जो है वो ज़िलों से बाहर रुख करना पड़ सकता है, क्योंकि जो सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहते हैं उसके लिए हर एक ज़िला में सेंटर जो है वो बनाना पॉसिबल नहीं रहता, ये आप भी जानते हैं। तो ऐसे में आपको अपने ज़िलों से बाहर जो है वो रुख करना पड़ सकता है, तो एक नुकसान आपका ये रहने वाला है। दूसरा, ओएमआर सिस्टम खत्म हो रहा है, तो आप वर्षों से ओएमआर सिस्टम पर ही जो है वो परीक्षाएं दे रहे हैं, तो नई तकनीक आने से निश्चित तौर पर जो है वो आपकी अटेम्प्टेशन पर काफ़ी ज़्यादा फर्क इसका पड़ने वाला है। चलिए, ये बात यहाँ पर जो है वो अटेम्प्टेशन संबंधित हो गई। अब इसमें जो है वो जैसे भारत सरकार की भर्तियों में टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज का यहाँ पे जो है वो आ, मदद ली जाती है, उसी तरह से जो है वो ये सिफारिश रखी गई है कि हिमाचल प्रदेश में भी किसी प्राइवेट एजेंसी का जो है यहाँ पर आ, मदद ली जाए। अब ये देखना होगा कि क्या कुछ आगे की सरकार, राज्य सरकार जो इस पर अंतिम मोहर लगाती है रिपोर्ट पर या नहीं लगाती है। बाकी आपको एक और अपडेट दे, देते चले इसमें कि देखिए, जब तक जो है वो नई जो कमी जो यहाँ पर नई भर्ती एजेंसी है उसका गठन नहीं हो जाता है तो जो नई भर्तियां हैं वो नहीं हो पाएंगी। ये भी यहाँ पर जो है वो बड़ी अपडेट है। हालांकि जो पुरानी 2000 पदों पर जो भर्तियां हैं उसके लिए आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे या नहीं किए जाएंगे, इस पर भी अभी जो है वो यहाँ पर सस्पेंस बना हुआ है, क्योंकि निश्चित तौर पर काफ़ी ज़्यादा समय जो है वो हो चुका है। तो ऐसे में यही तय है कि जब नई भर्ती एजेंसी बनेगी तभी जो है आपको नई भर्तियों संबंधित जो अधिसूचना है वो देखने को मिलने वाली है। तो आपको जो है वो इंतज़ार अभी भी करना पड़ेगा, क्योंकि जो फाइनल रिपोर्ट है ये तो प्रारंभिक रिपोर्ट पेश की जाएगी पंद्रह जुलाई को, और जो फाइनल रिपोर्ट है उसको पेश करने में अभी और समय लगने वाला है। ये खुद जो है वो जो दीपक सानन की अध्यक्षता में कमेटी बनाई गई है, उनका कहना है। तो ये सारे तथ्य हमने आपके समक्ष रखे हैं। अब आप बताइएगा कि क्या ये अपडेट अच्छी है या नहीं है। हमारे हिसाब से जो है वो ये काफ़ी ज़्यादा ख़राब अपडेट है। बाकी आपकी क्या इसके बारे में राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अपने अन्य दोस्तों के साथ भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं अगली खबर में। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।